दिल्ली से हमारे एक दर्शक हैं, पूछ रहे हैं सोने को लेकर क्या आउटलुक है और साथ ही क्या सोने में ट्रेडिंग जारी रखनी चाहिए जबकि Equity Market में बेहतर रिटर्न की उम्मीद है? बढ़िया सवाल।
आ, बिल्कुल बिल्कुल कविता जी, काफ़ी बढ़िया सवाल है, बट मुझे नो डाउट मैं काफ़ी प्रो gold पे बुलिश ही रहता हूँ ज़्यादा करके, तो मुझे फ्रेंकली लगता है जिस ढंग से विक्रम जी ने कहा कि लैंडिंग कैसे होने वाली है, 2008 में भी हम देखें तो इंटरेस्ट रेट ऐसे ही बढ़कर जब गिरावट आई थी तभी भी हमने gold में एक बहुत बड़ी रैली आती हुई देखी, जहाँ पे हमने साढ़े छः सौ डॉलर से उन्नीस सौ बीस डॉलर की तेज़ी देखी थी।
जी। हम्म। हम्म।
तो फ्रेंकली मुझे लगता है कि gold में अभी हमने जो डेढ़ महीने में जो तेज़ी देखी वो काफ़ी बड़ी है। अगर अगले एक साल की अगर बात करें तो I am sure कि जो फंडामेंटल जियो पॉलिटिकल टेंशन ये जो दिखा रहा है gold I think sixty eight thousand तक का लेवल दिखा रहा है।
जी।
निवेश करना बहुत जरूरी है, ये लेवल बढ़े नहीं है।
हम्म।
बहुत बार होता है कि लाइफ टाइम आ गया तो बहुत ऊंचा हो गया, नहीं, gold में अभी भी मुझे लगता है कि निवेश करके चलना चाहिए। हाँ, थोड़े बहुत वॉलिटिलिटी के साथ गिरावट मिलती है, बट निवेश करके चलिए, ट्रेड करके चलिए।
ठीक है, चलिए समय बिल्कुल खत्म हो गया है, लेकिन एक चांदी पर सवाल पूछना चाहूंगी। अनुज, विनोद तावड़े महाराष्ट्र से चांदी के वायदा कारोबार, हाजिर कीमतों और विकल्पों में ट्रेडिंग को लेकर कुछ गाइडेंस चाहते हैं। बड़ा लंबा जवाब हो सकता है, लेकिन संक्षिप्त में जवाब <laughs> दीजिएगा इसका।
देखिए, मुझे लगता है कि ये नए निवेशक हैं तो इनके लिए इंपॉर्टेंट है कि एक बार ये जो सिल्वर का माइक्रो और सिल्वर का मिनी कॉन्ट्रैक्ट है उसको एक बार टेस्ट करें, उसको एक बार एक बार बेशक वो पेपर ट्रेडिंग करके देखें, मींस मार्केट में जो वॉलिटिलिटी है उसको पेपर पे नोट करके रखें।
हाँ बिल्कुल। हम्म।
अगर वो वॉलिटिलिटी अगर हम बोले कि उनके बिहेवियर से मैचिंग करती है तो वो स्टार्ट कर सकते हैं, बट इनिशियली उनको सिल्वर माइक्रो और सिल्वर जो मिनी कॉन्ट्रैक्ट है उससे वो स्टार्ट कर सकते हैं, जहां पर कम मार्जिन के साथ वो मार्केट की वॉलिटिलिटी देख सकते हैं, क्योंकि सिल्वर में हम अमूमन देखते हैं काफी वॉलिटिलिटी रहती है, तो अगर वो स्मॉल कॉन्ट्रैक्ट के साथ कंफर्टेबल है तो वो अपनी पोजीशन धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं। But my advice to start with the small and mini contracts first.
Small contract के साथ शुरुआत करेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेहतर होगा। इसी नोट पर इस पैनल को यहाँ पे खत्म करेंगे, लेकिन अगला जो पैनल होगा वो काफी अहम होगा, गोल्डन ज्ञान, जहां पर gold और सिल्वर की तमाम बारीक बातें जो रह गई थी वो आगे जरूर बात होगी। शुक्रिया kedia जी आपका, जय आपका, और साथ ही अनुज जी, रविंद्र जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन विक्रम सर आपसे अनुरोध है आप रहें अगले पैनल में, क्योंकि आप gold सिल्वर को क्लोजली ट्रैक करते हैं, तो आपसे चर्चा होगी ब्रेक के बाद।